फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं रेटिन ए नाम की क्रीम के बारे में। पूरी जानकारी आज मैं इस क्रीम के बारे में आपको देने वाली हूँ, जिसका पूरा नाम है Tretinoin, जो कि रेटिनॉइड जैसी कम जो दवाइयाँ होती हैं उनका मिलता जुलता एक प्रोडक्ट है ये। ये जो क्रीम है ये दो फॉर्म में आता है, एक तो जेल फॉर्म में आता है और एक क्रीम फॉर्म में आता है। तो हम जेल फॉर्म में इसको कब यूज़ करते हैं और क्रीम फॉर्म इसका हम कब यूज़ कर सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं, आज इसके बारे में पूरी जानकारी आपको मैं दूंगी। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आज मैंने इसके बारे में शेयर की हैं। फ्रेंड्स, हम काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, कुछ चीज़ें हमारे चेहरे पे असर करती हैं, कुछ चीज़ें नहीं असर करती हैं। कई कई बार ऐसे होता है कि हम चीज़ों को सही तरीके से नहीं यूज़ करते हैं और वो चीज़ें जब हमारे ऊपर नहीं असर करती हैं तो हमें लगता है कि इन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है। दोस्तों, सच तो ये है कि कोई भी चीज़ अगर आप सही तरीके से यूज़ कर रहे हैं तो वो फ़ायदा ज़रूर करती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत जल्दी असर करती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत देर तक असर करती हैं। तो इस वीडियो को आप एक नहीं सब एक बार में अगर समझ में ना आए तो दो बार देखिएगा, लेकिन जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैंने बहुत ही ज़्यादा जानकारी दी हुई है आपको। पूरी वीडियो अगर आप लोगों को दे, देख लेंगे तो ये बहुत अच्छे से आपको इसके बारे में समझ में आ जाएगा। लेकिन दोस्तों, मुझे आप लोगों से एक क्वेश्चन है कि आप लोग जब भी वीडियो देखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए। अगर आप चाहें तो कोई क्वारी है अगर आप तो कमेंट भी कर सकते हैं, या फिर कोई सजेशन है, या फिर किसी और चीज़ का आप डीआईवाई या फिर रेमेडी देखना चाहते हैं या फिर रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो दोस्तों, ये जो रेटिन एक क्रीम है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि ये दो तरीके से आता है, एक तो आता है जेल फॉर्म में, एक आता है क्रीम फॉर्म में। तो जो जेल फॉर्म आता है दोस्तों, वो पिंपल्स के लिए स्पेशली आता है। तो जैसे अगर आपके चेहरे पे छोटे छोटे पिंपल्स हो गए हैं, पिंपल्स के दाग हो गए हैं, तो ये उन सब चीज़ों में ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ये आपके जो चेहरे पे है, जो नए जो पुराने सेल्स हैं उनको रिमूव करता है और नए सेल्स बनाता है। इससे जो आपके चेहरे पे जो दाग धब्बे, झुर्रियाँ, पिंपल्स ऐसी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको ये जड़ से मिटा देता है। और अगर हम इसके क्रीम फॉर्म की बात करें तो ये झुर्रियों के लिए स्पेशली बनाया गया है। आपके चेहरे पे जो एक परत सी जम जाती है झुर्रियों की या फिर डेड स्किन की, या फिर आपका जो चेहरा है बिल्कुल ऐसे जैसे बेजान हो जाता है, तो उस टाइम पे क्रीम फॉर्म यूज किया जाता है।
इस क्रीम में अगर हम बात करें तो चिपचिपाहट बिल्कुल भी नहीं होता है। ये जो जेल फॉर्म है, इसको लगाने के बाद आपका चेहरा बिल्कुल ड्राई हो जाता है। तो अगर आपकी स्किन ड्राई है तो इसके साथ आप मॉइस्चराइजर जरूर यूज करें। कोई भी माइल्ड जो फेस वॉश होता है उससे आप अपना चेहरा पहले धो लें और उसके बाद जब आपका चेहरा अच्छे से सूख जाए तो आप 15 से 20 मिनट वेट भी कर सकते हैं। उसके बाद आप इस क्रीम को अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई करें और थोड़ी देर बाद आप इस पे मॉइस्चराइजर भी लगा सकते हैं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव या फिर ड्राई है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसको, जैसे कि अगर आप इस क्रीम के साथ अगर जैसे कोई भी सैलिसिलिक एसिड, सल्फर या फिर एसिड इस टाइप की अगर कोई क्रीम यूज करते हैं एक्स्ट्रा तो आप ना यूज करें। और अगर आप यूज कर भी रहे हैं तो जैसे कि सबसे पहले इस क्रीम को यूज करने का तरीका ये है कि जब भी आप शुरू शुरू में यूज करने जा रहे हैं इस क्रीम को तो आप हफ्ते में, मतलब जैसे हफ्ता दस दिन आप क्या करें, एक दिन लगाएं, एक दिन ना लगाएं। तो जिस दिन आप इसको ना लगाएं उस दिन आप वो लगा सकते हैं, लेकिन सेम डे आप इसको कोई और भी क्रीम, कोई भी और ऑइंटमेंट ना लगाएं। और कोई भी जैसे ये जो दवा है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, बहुत ज़्यादा हार्श हो सकती है आपके लिए, तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। और अगर आप इसका जो अच्छा रिजल्ट देखना चाहते हैं तो आप इसको रात में लगाएं, दिन में आप इसको ना लगाएं। और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आपको नहीं लगाना है, बिल्कुल मटर के दाने की जो क्वांटिटी है वो आपको लेनी है, पूरे चेहरे पे आपको लगा लेनी है अच्छे से। बहुत ज़्यादा इसको रगड़ना नहीं है, सॉफ्ट हाथों से आपको लगाना है। गले तक नहीं लगाना है आपको, केवल फेस पे लगाना है। और लगाने से पहले एक बात का ध्यान रखें कि आप अपना हाथ अच्छे से धो लें, आपके हाथों में कोई भी गंदगी नहीं होनी चाहिए, आपका हाथ बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट की। तो अगर आपके घर में कोई भी महिला है जो कि प्रेग्नेंट है, वो अगर इसको यूज कर रही है तो आप उनको मना कर दीजिए। प्रेगनेंसी में आप इसको नहीं यूज कर सकते हैं क्योंकि ये जो क्रीम है, मैंने पहले ही भी बताया कि ये बहुत स्ट्रांग है और प्रेगनेंसी के टाइम पे ऐसी चीजें जो स्ट्रांग होती हैं उनको नहीं यूज करना चाहिए। अगर हम इसके साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इसके साइड इफेक्ट्स हर क्रीम के जैसे साइड इफेक्ट्स होते हैं इसके भी हैं। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा बर्निंग होती है, रेडनेस हो जाती है, या फिर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे निकल जाते हैं, दाने निकल जाते हैं, जलन, बहुत ज़्यादा जलन महसूस होती है, तब ना यूज़ करें। लेकिन हाँ, ये जो क्रीम है ये बहुत धीरे असर करती है, तो आपको हो सकता है एक या दो ट्यूब अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको असर ना करे, कहीं दूसरे या तीसरे ट्यूब में जाके असर करे। तो थोड़ा सा आपको पेशेंस बना के रखना पड़ेगा। और कुछ ऐसी भी चीजें देखी हैं मैंने, काफी सारे लोगों से मैंने ऐसे भी सुना है कि ये जो क्रीम होती है कुछ लोगों को रिएक्शन भी कर चुकी है पहले, उसके बाद ये ज्यादा असर की है। और ये सच भी है ये पहले थोड़ा सा आपको रिएक्ट करेगी, उसके बाद ये असर करेगी। इस टाइप की जो क्रीम होती हैं ज़्यादातर ऐसे ही होती हैं। तो इन सब चीज़ों का भी आप ध्यान रखें और लगाने से पहले कुछ बातों का आप ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी क्रीम के बारे में हमें पूरी जानकारी पहले ले लेनी चाहिए और पहले कुछ चीज़ें हमें ध्यान में रख लेनी चाहिए, उसके बाद ही यूज़ करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको इस वीडियो के थ्रू मैंने पूरी जानकारी दे दी है। अगर कुछ और भी आपके मन में सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उनके जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। मैं अपने वीडियोस पे जितने भी कमेंट आते हैं सबका रिप्लाई करती हूँ, तो आप प्लीज़ अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं, या फिर कोई आप चैनल के लिए कोई रिक्वेस्ट या फिर कोई क्वायरी है, कोई सजेशन है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। मिलती हूँ ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और भी अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए, और मुझे यूं ही अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Thank you so much, love you और बाय।